दोस्तों नमस्कार, जनरल कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंटों के लिए एक खुशखबरी है। इस खुशखबरी के बारे में इस वीडियो में पूरा पूरा डिस्कस किया जाएगा। क्या कुछ खुशखबरी है तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, रेलवे से एक नया भर्ती निकल के आ रहा है जिसकी पोस्ट की संख्या है साठ हज़ार से अधिक। हम बात करने वाले हैं रेलवे यानी कि एएलपी टेक्नीशियन के बारे में। तो इसके बारे में पूरा पूरा अपडेट मिलेगा। कौन से लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, तो टेंथ पास होनी चाहिए, आईटीआई किया हुए स्टूडेंट होना चाहिए, ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, डिप्लोमा या फिर इंजीनियरिंग किए हुए होनी चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इस फॉर्म को भरने के लिए मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को भर सकते हैं। एज क्या होने वाला है, आपकी Total Post के बारे में बात करेंगे, क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे और सिलेबस के बारे में हम बात करेंगे और पेमेंट क्या लगने वाला है इस फॉर्म को भरने के लिए, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों एक चीज़ और आपको बताना चाहेंगे कि इस फॉर्म को, इसके बाद ये जो फॉर्म है इसके बारे में जो हम डिस्कस करेंगे, जो भी जानकारी हम आपको साथ में साझा करेंगे, लास्ट तक बने रहेगा तभी आपको पूरा जानकारी मिलेगा, क्योंकि इस इसकी इन्फॉर्मेशन अभी कहीं भी किसी भी वेबसाइट पर आपको मिलने वाला नहीं है, बाद में मिलेगा, लेकिन उससे पूर्व ही हम आपको जानकारियाँ देना चाह रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम यहाँ पे आपको बताया गया है, मेंशन हमने सब कुछ लिख के रखा है ताकि ये वीडियो लंबी ना हो सके। तो चलिए यहाँ पे हम आपको बताना चाहेंगे RRB ALP technician. ALP का मतलब असिस्टेंट लोको पायलट होता है और टेक्नीशियन के काम जानबे करते हैं कि क्या होता है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात कर रहे हैं दो हज़ार बाईस और तेईस, यहाँ पे मैंने क्यों लिखा इसके बारे में डिस्कस हम करेंगे, लास्ट में करेंगे। लेकिन हम सर्वप्रथम बताना चाहेंगे Total Post की संख्या, यानी टोटल कितने पोस्टों के लिए वैकेंसियाँ निकल के आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे साठ हज़ार हमने लिखा है, लेकिन साठ हज़ार से ज़्यादा की ये वैकेंसियाँ हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एज के बारे में हम बात कर लेते हैं, एज कैटेगरिया के बारे में। तो हम बात करना चाहेंगे माने you are के मतलब अनरिजर्व, यानी कि ओबीसी और जनरल स्टूडेंट, यानी इसे हम जनरल बोल सकते हैं। जनरल स्टूडेंट के लिए अठारह से तीस वर्ष की आयु है तभी इस फॉर्म को भर सकते हैं, एज इसका है, ठीक है। नेक्स्ट है एज इस ओबीसी का, तो ओबीसी का एज है अठारह से तैंतीस वर्ष, एससी एसटी कैंडिडेट है तो अठारह से पैंतीस वर्ष की उम्र के लिए इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में कि कौन-कौन से लोग किस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो फॉर्म एक ही साथ में निकल के आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे क्वालिफिकेशन में एएलपी के बारे में हम डिस्कस करना चाहेंगे तो टेंथ के साथ में आईटीआई होनी चाहिए या फिर डिप्लोमा। देखिए दो चीज़ है, जो आईटीआई किए हुए हैं वो लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, या फिर जो डिप्लोमा किए हुए हैं वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, या फिर जो इंजीनियरिंग किए हुए हैं वो भी इस फॉर्म को भर सकते हैं। मतलब कि किसके बारे में, एएलपी के बारे में और टेक्नीशियन दोनों के लिए ये लोग फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट सिर्फ ट्वेल्थ पास हैं वो सिर्फ टेक्नीशियन के लिए फॉर्म को भर सकते हैं। और ट्वेल्थ के लिए यहाँ पे देख सकते हैं पीसीबी यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होनी ही चाहिए, यहाँ पे मेंशन करके रखा हुआ है। वैसे बायोलॉजी भी है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
नेक्स्ट यहाँ पे हम सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट यहाँ पे करते हैं सिलेबस के बारे में, उसके बाद हम पेमेंट के बारे में बात कर लेंगे। तो सी ये जो एग्ज़ाम होने वाला, मतलब दो टाइप से एग्ज़ाम लिया जाएगा, सी बी टी वन और सी बी टी टू, ठीक है। तो सी बी टी वन की जो सिलेबस है उसमें पचहत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, साठ मिनट का समय दिया जाएगा, वन थर्ड निगेटिव होगा। एस एस सी में जो भी निगेटिव मार्क्स जो होता है वन फोर्थ होता है, लेकिन रेलवे में वन थर्ड ही निगेटिव होता है। अब हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट में कितना क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैथ में बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, रीजनिंग में पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जनरल साइंस से बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, करंट अफेयर्स से यहाँ पे देख सकते हैं टोटल दस क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात कर लेते हैं सी बी टी टू के बारे में। तो सी बी टी टू के सिलेबस के बारे में हम डिस्कस करना चाहेंगे। तो यहाँ पे टोटल सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसका टाइमिंग नब्बे मिनट होना है। पार्ट ए में मैं बात करूँगा मैथ, मैथ में पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और एक चीज़ और आपको बताना चाहेंगे, RRB ALP and technician में जो फॉर्म लोग, जो भी स्टूडेंट फॉर्म भरेंगे, दो बार एग्जाम दिया जाएगा। पहला बार आप सभी को पचहत्तर नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि मैंने शुरुआत में ही बताया। C B T one, C B T two में दो बार आपको एग्जाम देना होगा, एक पासिंग होने के लिए, एक आपका नंबर स्कोर होने के लिए, ठीक है। तो वहीं पे पार्ट ए के बारे में बात करना चाहूँगा कि पार्ट ए में पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, रीजनिंग में पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैथ एंड रीजनिंग पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन, जीके करंट अफेयर्स मिला करके दस क्वेश्चन, साइंस एंड इंजीनियरिंग से मिला करके चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि पार्ट ए में। अब हम बात कर लेते हैं पार्ट बी, ठीक है, क्योंकि सी बी टी टू में दो बार आपको एग्जाम देना है, सेम सेम डे ही दो बार एग्जाम देना होता है। तो यहाँ पे पार्ट बी में हम बात कर लेना चाहते हैं, पचहत्तर क्वेश्चन पूछा जाएगा, ड्यूरेशन यानी टाइमिंग इसका होना चाहिए साठ मिनट होगा। ट्रेड से पचहत्तर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आप किस ट्रेड से हो उसके बारे में पचहत्तर क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। एएलपी में देख सकते हैं बयालीस नंबर, और यहाँ पे देख सकते हैं TECHNICAL के लिए यहाँ पे छब्बीस से पच्चीस नंबर होनी ही चाहिए, ठीक है। तो ये जो अपडेट है आप लोगों के लिए हमने आपके साथ में साझा किया। दूसरी बात, इस फॉर्म को कहाँ से भरा जाना है इसके बारे में हम आपको डिस्कस कर लेते हैं। सर्वप्रथम हम पेमेंट के बारे में हम बताना चाहेंगे। तो यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन निकल के आ रहा है कि पेमेंट के बारे में, तो यहाँ पे जनरल एंड ओबीसी स्टूडेंट है तो आपको पाँच सौ रुपया लगेगा, और यदि फीमेल है किसी भी कैटेगरी से तो आपको ढाई सौ रुपया लगेगा। S C S T and handicap student है तो ढाई सौ रुपया लगेगा। जब कभी भी आप एग्जाम देते हैं पूरा पूरा एग्जाम दे दीजिएगा तो आपको रिफंड हो जाएगा, ठीक है। जनरल एंड ओबीसी वाले स्टूडेंटों के लिए कितना रिफंड होगा, तो सौ रुपया काट करके चार सौ रिफंड हो जाएगा, लेकिन चार सौ में आपको पूरा चार सौ नहीं मिलेगा, कुछ जी एस टी काट करके आपको मिलेगा तीन सौ अस्सी के आसपास आपको मिल जाएगा। उसी तरीके से यहाँ भी ढाई सौ में से सौ रुपया काट के उसमें से भी कुछ जीएसटी वगैरह काट करके आप सभी को मिल जाता है। तो यहाँ पे बात होगी, पूरा पूरा अपडेट हमने दिया, फॉर्म कितना कितनी वैकेंसियाँ हैं, कौन कौन लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो लगभग सभी लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, बशर्ते ट्वेल्थ पास होनी चाहिए या फिर आईटीआई या फिर इंजीनियरिंग होनी चाहिए। सिलेबस के बारे में मैंने डिस्कस किया। अब हम बात कर ले इस फॉर्म को कहाँ से भर सकते हैं और ये जो फॉर्म है इसका लिंक कब एक्टिव होगा। तो दोस्तों आपको जानकारी देना चाहेंगे, एक और जानकारी आपके साथ में रखना चाहेंगे। जैसा कि यहाँ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मेंशन कर दिया गया, देश भर में बहुत सारी फॉर्म निकल के आ रहा है, जो कि 1.5 लाख पदों के लिए वैकेंसियाँ है, जो कि 2024 में इलेक्शन है मोदी सरकार का, यानी जो है पीएम के लिए लोकसभा का चुनाव है, इस वजह से यह फॉर्म निकाला जा रहा है। ठीक है, 1.5 लाख में से साठ हज़ार प्लस एएलपी टेक्नीशियन के लिए, उसके बाद आरपीएफ के लिए, टीसी के लिए, ये सब फॉर्म यहाँ पे निकल के आ रहे हैं, जो कि यहाँ पे हमने सब कुछ देख सकते हैं मेंशन करके रखा हुआ कितने कितने लोगों के लिए क्या फॉर्म है। ठीक है, तो ये जो अपडेट है थी बहुत ही महत्वपूर्ण थी। और एक चीज़ और आपको बताना चाहेंगे, ये जो फॉर्म है कब तक निकल पाएगा, तो इसकी जानकारी मैं आपके साथ में रखना चाहूँगा कि अप्रैल 2023 तक यह जो फॉर्म है आ जाएगा। अभी से आप लोग तो इसकी तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए। Railway ALP एंड टेक्नीशियन की फॉर्म पिछले बार भी आया हुआ था और इस बार दोबारा से आ रहा है। तो जिन स्टूडेंटों को नहीं हुआ था उनके लिए अभी से सुनहरा अवसर है, तो इसका फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। आप, आप सभी लोग बहुत सारे वेबसाइट को सर्च करते हैं, लेकिन वहाँ पे आपको ये वैकेंसी के बारे में जानकारी नहीं मिलेगा। ये वैकेंसी जब भी 2023 में मार्च अप्रैल में ही आपको देखने को मिलेगा। मैंने आपको पहले ही इन्फॉर्मेशन हम दे चुके हैं, तो आप सभी को जानकारी प्राप्त हो चुकी है। तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, मुझे उम्मीद है शेयर जरूर करेंगे। तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।